Very good afternoon to all. I am Rabika from SIMT Nakodar. मुझे हमने लास्ट टाइम जो एनवायरनमेंट का किया था वो किया था इंटर रिलेशन जो था ह्यूमन एनवायरनमेंट का। अब हम करेंगे एनवायरनमेंट। एनवायरनमेंट क्या होता है? एनवायरनमेंट में एक पर्सन्स का एनवायरनमेंट जो है वो दो चीज़ों से बना होता है। एक होता है लिविंग और दूसरा होता है नॉन लिविंग। ठीक है, मेन कंपोनेंट्स जो एनवायरनमेंट के हैं, या हम इन शॉर्ट फॉर्म में ये कह सकते हैं कि कोई भी पर्सन जिस एनवायरनमेंट में रहता है या जिन सराउंडिंग्स में रहता है वो दो चीज़ों से बनी होती हैं। एक होती है लिविंग, दूसरी होती है non living. Non living environment में हमारे पास जियोस्फीयर, एटमॉस्फेयर, हाइड्रोस्फीयर और एंथ्रोस्फीयर आता है, जबकि लिविंग एनवायरनमेंट में हमारे पास बायोस्फीयर्स आते हैं। ठीक है, अब एनवायरनमेंट ये देखो इसमें होता है लिथोस्फीयर, बायोस्फीयर जो होता है वो हम जो जंगल वगैरह होते हैं उनको कहते हैं, क्राइकोस्फीयर, एटमॉस्फेयर, हाइड्रोस्फीयर, इन सबको मिला के ही जो हमारी अर्थ है वो बनती है। अब हम बात करते हैं नॉन लिविंग की, जिसमें हमारे पास था जियोस्फीयर और लिथोस्फीयर। अब बोलते हैं ये जो है जियोस्फीयर जो है ये क्या होता है, ये एक तरह का सॉलिड अर्थ होता है। ठीक है, यानी कि जियोस्फीयर को हम कहते हैं अर्थ। ठीक है, अर्थ क्या होती है, सॉलिड होती है। इसमें हमारे पास ओशियंस, ओशियन की क्रस्ट, ठीक है, कॉन्टिनेंटल्स, अलग अलग लेयर्स जो हैं वो आती हैं। ये देखो ये इन्होंने क्या दिया है, ऊपर देखो लिथोस्फीयर जो है ये जो ऊपर की भूमि होती है या परतें होती हैं उसे हम कहते हैं। ठीक है, इसमें ये देखो क्या है, पहाड़ हैं, रॉक्स होते हैं, then उसके बाद छोटी छोटी चट्टानें होती हैं, तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये आती हैं। ये अर्थ का इंटीरियर होता है, अंदर का पार्ट होता है। अब हम बात करते हैं बायोस्फीयर की। बायोस्फीयर में देखो क्या आता है, ये जो है आउटर मोस्ट पार्ट होता है, यानी कि जो हमें दिखाई देता है। ठीक है, लिथोस्फीयर जो था या जियोस्फीयर क्या था, वो जो देखो क्या था, ये अंदर का पार्ट था, <clears throat> यानी धरती के अंदर का क्या था। ठीक है, अब ये देखो ये हमें क्या दिखा रहा है, सिर्फ बाहर का दिखा रहा है। अब इसमें क्या है, हमें देखो जो ग्रीन ग्रीन दिख रहा है वो क्या दिख रहे हैं, जंगल दिख रहे हैं। ब्राउन सी क्या दिख रही है, लैंड दिख रही है। ये जो ब्लू है ये क्या है, वाटर है। ठीक है, अब इसमें देखो जैसे डेजर्ट हो गया, ट्रॉपिकल रेन्स होगी, कोरल रिलीफ्स हो गए, वाटर लैंड्स होगी, सावन्स हो गए, ठीक है, टाइगा हो गए, ये जो है बायोस्फीयर हैं सारे के सारे। इसमें हमारे पास surface, rock, water, air, land, ठीक है, वो आती है। इसमें लाइफ जो है वो बनती है, या यहाँ पे लाइफ जो है वो पैदा होती है और ख़त्म होती है।
क्राइकोस्फीयर, ये जो है फ्रोज़न पार्ट होता है, जैसे ठंडे ग्लेशियर्स जहाँ पे बर्फ़ जमी रहती है। अब हम बात करते हैं बर्फ़ क्या है। बर्फ़ भी तो एक पार्ट है किसका, वाटर का, लेकिन किस फॉर्म में है, सॉलिड फॉर्म में है, ठीक है। अब क्राइकोस्फीयर जो होते हैं ये क्या होते हैं, स्नो कवर्ड एरियाज होते हैं जहाँ पे ग्लेशियर्स होते हैं, आइस जो होती है वो मेल्ट होती है, फ्लोट करती है, स्नो कवर होता है, प्री फ्रॉस्ट होते हैं, ठीक है। अब हम बात करते हैं एटमॉस्फेयर की। एटमॉस्फेयर जो है ये गैशियस सराउंडिंग्स होती हैं। गैशियस जहाँ पे गैस होती है, जैसे कि हवा, हवा में देखो कितनी तरह के जो है पदार्थ पाए जाते हैं और ये जो है अर्थ की ग्रेविटी के साथ जो है हम रखते हैं। इसमें जो है लेयर होते हैं गैसेस की या फिर सराउंडिंग की या फिर अर्थ की, जिसमें जो है अर्थ की ग्रेविटी जो है वो हम लेकर चलते हैं। हाइड्रोस्फीयर, हाइड्रोस्फीयर जो होता है ये क्या होता है, ये एक लिक्विड यानी कि जो हम पानी पीते हैं, पानी किस फॉर्म में होता है, लिक्विड फॉर्म में होता है। तो ये जो होता है ये एक तरह का लिक्विड वाटर कंपोनेंट होता है हमारे अर्थ का, ठीक है। इसमें हमें अर्थ जो है, अर्थ में हमें पानी जो है वो हमेशा ही किस फॉर्म में मिलता है, ऑब्वियसली लिक्विड की फॉर्म में, ठीक है। ये जो होते हैं वाटर के आसपास के जो सरफेसेस होते हैं उसे हम बोल देते हैं हाइड्रोस्फीयर। हाइड्रो का मतलब है वाटर, स्फीयर मीन जहाँ पे हमें वो मिलता है। एंथ्रोस्फीयर, एंथ्रोस्फीयर जो है ये इन्वायरमेंट का पार्ट होता है जो कि मॉडिफाई किया जाता है या चेंज किया जाता है, किसके कारण, ह्यूमन एक्टिविटीज़ के कारण। अब ये देखो, पहले ये साफ था, देखो क्या बनाया इन्होंने, ह्यूमन एक्टिविटीज़ ने देखो एक बहुत अच्छा शहर बनाया, लेकिन दूसरी साइड उन्होंने जो है क्या किया, किसी एक जगह को बहुत ज़्यादा गंदा कर दिया, ठीक है। तो ये क्या होगी, मॉडिफिकेशन होगी, ये अच्छी भी हो सकती है और बुरी भी हो सकती है, डिपेंड करता है ह्यूमन के बिहेवियर में, क्योंकि ह्यूमन एक ऐसा पर्सन है जो एनवायरनमेंट को बचा भी सकता है और एनवायरनमेंट को ख़राब भी कर सकता है। अब ट्रोसोस्फेयर, ट्रोपोस्फेयर जो होता है ये जो है एक लोएस्ट एटमॉस्फेरिक जो होता है लेयर होती है, ये जो है 11 किलोमीटर थिक होती है और इसमें क्लाउड्स होते हैं। यहाँ पे हम वेदर के बारे में पता कर सकते हैं। ये जो है अंदर से पतले पोल्स होते हैं जिसमें हमारे पास एट किलोमीटर्स तक का ये हो सकता है। इक्वेटर्स में ये सिक्सटी किल, सिक्सटीन किलोमीटर तक जो है हो सकता है। इसमें टेम्परेचर जो है वो डिक्रीज़ करते हैं एल्टीट्यूड्स के साथ, ठीक है। ये देखो, ये इन्होंने नीचे देखिए अगर ये क्या दिया है आपका, क्या है ये देखिए ट्रोपोपॉज, ठीक है। ये क्या है आपका, नीचे देखिए टेम्परेचर है, अर्थ है, ये आपका नीचे देखिए क्या है, सारा का सारा लैंड है। लैंड के साथ क्या है, पानी, पानी के ऊपर क्या है, क्लाउड्स, ठीक है। उसके बाद ये देखो Mount Everest, Mount Everest, Everest के ऊपर यानी कि माउंट एवरेस्ट जो है वो सबसे क्या है? बड़ा है, यानी कि हाईएस्ट पॉइंट पे है, ठीक है। तो ये देखो यहाँ पे हमारे पास देखो क्लाउड्स आ गए, ठीक है। अब इन्होंने ये देखो कितने कितने किलोमीटर्स पे दिया, एल्टीट्यूड कहाँ पे हमें शो हो रहा है, ट्रोपोपॉज के अंदर, ठीक है। और ट्रोपोस्फेयर जो है वो क्या है, लैंड और जो हमारा हाईएस्ट पॉइंट है उसके बीच का जो है ये हमारा क्या है, ट्रोपोस्फेयर। ये देखिए, ठीक है, इसमें जो है क्लाउड्स हैं, ठीक है। यहाँ पे देखो एरोप्लेन जितनी माइल्स पे उड़ते हैं, कमर्शियल जेट्स हैं, ठीक है, यहाँ पे क्लाउड्स हैं और उसके ऊपर का जो पार्ट है वो है स्ट्रेटोस्फेयर, ठीक है। इसमें देखो वेदर बलून छोड़े हैं हमने, ओजोन लेयर जो है वो बताई है, पोलर स्टैटिक्स क्लाउड्स बताए हैं और इन्होंने साथ ही साथ ये देखो 15 किलोमीटर है, 20 किलोमीटर है, 10 माइल्स है, ये सारी चीज़ें जो हैं वो बताई हैं। और बोलते जैसे ही हम एल्टीट्यूड से ऊपर जाते हैं हमारा टेम्परेचर जो है वो डिक्रीज़ करता है जैसे जैसे हम वहाँ पे चलते हैं। स्ट्रेटोस्फेयर ये जो है one eleven to forty eight kilometre जो है अर्थ के सरफेस से ऊपर होता है। ये जो है ओजोन लेयर के उसमें आता है। इसमें टेम्परेचर जो है वो क्या होता है, इंक्रीज, यहाँ पे थोड़ी सी गर्मी पड़नी स्टार्ट हो जाती है। हाईएस्ट टेम्परेचर ज़ीरो डिग्री सेल्सियस होता है और ये 19% एटमॉस्फेयर गैसेस जो हैं वो अपने पास रखता है और उसमें छोटे-छोटे वाटर वेपर्स होते हैं, ठीक है। आज के लिए इतना ही, हम कल कंटिन्यू करेंगे। अगर इसमें कोई प्रॉब्लम है तो आप पूछ सकते हैं। Thank you class.